हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर। आचार संहिता लागू होने से लेकर ख़त्म होने तक भर्तियों पर क्या कितना असर पड़ेगा, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का क्या होगा, क्या रेलवे ग्रुप डी की भर्ती आएगी अब, यूपी ट्रिपल एस सी के वीडियो हुआ चकबंदी और पुलिस का रिजल्ट आएगा। जानिए सभी सवालों के सही व सटीक जवाब। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए इसी तरह की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो इन सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आचार संहिता होती क्या है। उसके बाद हम एक एक चीज़ों पर डिटेल में चर्चा करेंगे किन भर्तियों पर क्या असर पड़ सकता है। देखिए, चुनाव आचार संहिता का मतलब चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों का पालन चुनाव खत्म होने तक हर पार्टी और उसके उम्मीदवार को करना। तो देखिए, सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या है, चुनाव खत्म होने तक हर पार्टी हर पार्टी और उसके उम्मीदवार को करना हो। तो चुनाव खत्म होने तक यानी कि आप मान लीजिए कि नई सरकार गठन होने पे तक अगर कोई उम्मीदवार इन नियमों का पालन नहीं करता तो चुनाव आयोग उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है, उसे चुनाव लड़ने से रोक सकता है, उम्मीदवार के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो सकती है और दोषी पाए जाने पर उसे जेल भी जाना पड़ सकता है। किसी भी राज्य या केंद्र में चुनाव की तारीखों का ऐलान के साथ ही राज्य में या राज्य या देश में चुनाव आचार संहिता लागू हो जाती है। चुनाव आचार संहिता के लागू होते ही प्रदेश व देश भर में प्रशासन के कई अंकुश लग जाते हैं। सरकारी कर्मचारी चुनाव प्रक्रिया पूरी होने तक निर्वाचन आयोग के कर्मचारी बन जाते हैं। वे आयोग के मातहत रहकर उसके दिशा निर्देशों पर काम करते हैं। अब आप इससे एक अंदाज़ा लगा दीजिए कि जितने सरकारी कर्मचारी होते हैं वो आयोग के कर्मचारी बन जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे आचार संहिता के दौरान भी आयोग विभिन्न पदों के लिखित परीक्षाएँ और स्किल टेस्ट का आयोजन कर सकता है, लेकिन अंतिम भर्ती परीक्षा परिणाम आचार संहिता खत्म होने के बाद जारी होती है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए, अंतिम भर्ती परीक्षा परिणाम यानी कि फाइनल रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन जो रिजल्ट हैं, जो नॉर्मल रिजल्ट हैं वो आ सकते हैं। जैसे किसी भी परीक्षा का एग्ज़ाम होना है, उस पर अभी इंटरव्यू होना है, या मान लीजिए कि उस पर अभी रिटर्न टेस्ट होना है, सेकंड फेज का एग्ज़ाम होना है, या उस पर पीईटी होनी है, या फिर उस पर मान लीजिए कि टेस्ट टाइपिंग टेस्ट होने हैं, तो इन सब पे भर्ती का रिजल्ट जारी कर सकता है, इस पर कोई रोक नहीं हो सकती। एक चीज़ हम आपको और दिखाना चाह रहे हैं इन सबसे चीज़ों में, देखिए यहाँ पे देखिए कि आचार संहिता आयोग की भर्ती, भर्तियों पर कोई खासा फर्क नहीं पड़ता है। लिखित और टाइपिंग टेस्ट चलते रहते हैं। केवल अंतिम परीक्षा परिणाम नहीं निकाल सकते हैं। उन्होंने देखिए, अब यहाँ पे देखिए, केवल अंतिम परीक्षा परिणाम नहीं निकाल सकते। इन चीज़ों को आप नोटिस कर लीजिए। अब चलिए हम शुरू करते हैं और देखते हैं विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में क्या-क्या होना। देखिए, हम इन सब की बातों पे बात कर लेते हैं। हम इन इन बातों पे आप चर्चा कर लेंगे तो आपको बाकी अन्य परीक्षाओं का खुद समझ में आ जाएगा। तो देखिए, शुरू करते हैं। क्या रेलवे ग्रुप डी की भर्ती आएगी? तो देखिए, रेलवे ग्रुप डी की भर्ती सबसे पहले हम बात कर लें तो रेलवे ग्रुप डी की भर्ती का नोटिफिकेशन पहले ही जारी कर चुका है। इसमें सिर्फ इतना बाकी है कि जो 12 तारीख से वो एप्लीकेशन बिगेन होंगे, जबकि इसका नोटिफिकेशन पहले ही जारी कर, कर दिया गया है कि करीब एक लाख पदों पर बारह, बारह मार्च से पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होनी है, यानी कि आवेदन शुरू होने हैं। अगर ये नोटिफिकेशन ना जारी होता तो ये भर्ती ना हो पाती, यानी कि इस पे आवेदन भी शुरू नहीं हो पाते। इसका मतलब ये है कि रेलवे ग्रुप डी की जो है वो आवेदन शुरू हो कर सकती है रेलवे, और 12 तारीख से इसके आवेदन निश्चित रूप से चालू होंगे। इसमें रेलवे को कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की बात करनी, करना है तो देखिए यहाँ पे भी अभी देखिए कोर्ट का फैसला आने के बाद क्या होगा। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से, से संबंधित मैटर एक ये है कि यहाँ पे देखिए रिजल्ट अभी जारी करने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इनका ये फाइनल रिजल्ट नहीं होगा, क्योंकि ये इसके बाद अभी काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग होने के बाद इसका फाइनल रिजल्ट जारी होगा। तो इसका फाइनल रिजल्ट नहीं जारी हो सकता है। ये जो रिजल्ट अभी भी आना है इसमें भी क्या करना होगा कि पीएनपी को क्या है कि चुनाव आयोग से क्या होना लेना पड़ेगा, आज्ञा लेनी पड़ेगी, तब वो रिजल्ट जारी कर सकता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जो फाइनल रिजल्ट है यानी फाइनल सिलेक्शन का, जैसे कि मान लीजिए कि अभी तीन गुना या जितना भी डेढ़ गुना तीन गुना या मान लीजिए कि जीरो मेरिट तक के अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है तो अभी कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जो फाइनल रिजल्ट जारी करना यानी कि जो सिलेक्शन का रिजल्ट जारी करना है वो आयोग नहीं जारी कर पाएगा, यानी कि अभी ये भर्ती प्रक्रिया फंस गई है, अभी ये चुनाव बाद ही पूरी हो पाएगी। अब बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के वीडियो की। तो यूपी ट्रिपल एस सी वीडियो में भी क्या होना है कि फाइनल रिजल्ट जारी होना, इस पर कोई अगला स्टेज एग्जाम नहीं, ये जो रिजल्ट होगा ये फाइनल रिजल्ट होगा। इसके बाद D V P S T के लिए बुलाया जाएगा, उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट आएगा।
तो देखिए सबसे बड़ी बात है फाइनल रिजल्ट, तो इसका फाइनल रिजल्ट है तो इस पर भी क्या करना है, आयोग को स्टैंड लेना है। इसका रिजल्ट मुश्किल है, लेकिन आयोग देखिए आयोग क्या करेगा, चुनाव आयोग से परमिशन लेके इसका भी रिजल्ट जारी कर सकता है। चकबंदी का जो अभी नोटिफिकेशन आया था उसका क्या है, तो देखिए ये नोटिफिकेशन जारी हो गया, किसी वजह से क्या किया गया, इसको कैंसिल किया गया है, यानी कि रद्द नहीं किया, इसे कैंसिल किया गया है, जबकि इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया। इसका मतलब इसमें कुछ संशोधन करके जारी किया जा सकता है। तो इस पर क्या करना है, कुछ संशोधन ही करना है, ओबीसी तथा एसटी की सीटें शामिल करनी है, तो इस पर संशोधन है। इस भर्ती इसको भी क्या है आयोग जारी कर सकता है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी, सिर्फ एक परमिशन भी यहाँ पे लेने लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चकबंदी का ये नोटिफिकेशन, ये विज्ञापन अगर फिर से जारी करना चाहते हैं तो जारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब पुलिस का रिजल्ट, पुलिस का रिजल्ट आ जाएगा। पुलिस के रिजल्ट की बात करें तो पुलिस के रिजल्ट आने में कोई दिक्कत नहीं होगी। पुलिस का रिजल्ट आपका पूरी तरह से आ सकता है, क्योंकि ये पी इसके बाद आपका फिजिकल, फिजिकल एंट्रेंस टेस्ट होगा इसके पुलिस में, तो इस पर आपके कोई दिक्कत नहीं होगी, ये आपका पूरी तरह से रिजल्ट आ सकता है। हाँ, लेकिन इसमें भी क्या होगा कि आयोग से परमिशन लेनी होगी, तभी ये रिजल्ट जारी कर पाएंगे पुलिस का। उसके अलावा बात करते हैं अन्य सभी परीक्षाओं के, तो आपको हम बता दें, एक बेसिक चीज़ें बता देते हैं कि जिन भी परीक्षाओं में कंप्यूटर टेस्ट, स्किल टेस्ट या कोई भी अगले स्टेज का एग्ज़ाम होना है, उसका भर्ती परिणाम जारी किया जा सकता है, उस पर कोई रोक नहीं रहेगी। उसके अलावा रिजल्ट, कुछ रिजल्ट भी जारी किए जा सकते हैं, लेकिन वो भी क्या है, वो चुनाव आयोग की परमिशन के द्वारा ही जारी किया जा सकते हैं। बिना चुनाव आयोग की परमिशन के कोई भी रिजल्ट जारी नहीं किया जा सकता है। अब हम आपको एक बेसिक चीज़ बता देते हैं, चुनाव आयोग छोटी मोटी भर्तियों का तो परमिशन दे देता है, लेकिन बड़ी भर्तियों पर परमिशन नहीं देता है। परमिशन क्यों नहीं देता है? क्योंकि विपक्ष आरोप लगाने लगता है कि जो है चुनाव आयोग बिक गया है, ये सरकार के इशारे पे काम कर रहा है। इसलिए बड़ी भर्तियों में चुनाव आयोग कभी भी इसकी आज्ञा नहीं देता है। वो साफ साफ कह देता है कि आप चुनाव बाद ये भर्ती का आपका रिजल्ट जारी कर दीजिएगा। तो ये बेसिक सवालों के आपके जवाब रहे हैं। लोअर टू के रिजल्ट की बात करें तो सेम सिचुएशन है जो कि चकबंदी की है वही है। अब बाकी जो है फिजिकल जिसमें होना है, जैसे कि आपका युवा विकास कल्याण अधिकारी का है, रेलवे के हैं, जो भी एग्जाम के फिजिकल, टाइपिंग टेस्ट इन सब के हैं, उन सब में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप सब निश्चिंत रहे, उसका आयोग कर सकता है पूरी तरह से। लेकिन अब ये आयोग के ऊपर है कि वो करना चाहता है कि नहीं करना चाहते हैं। तो ये सारी रही खबर, जितनी भी हमारी तरफ से हो पाया है हमने किया है। फिर भी अगर आप लोगों के कुछ सवाल छूट गए हों, कुछ सवाल बच रह गए हों, तो आप हमें मेल कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स से हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और है कि मेल पे हम हमारा मेल है जिम बाईस जीरो सात उन्नीस सौ पंचानवे at the rate Gmail dot com. अगर हाँ मेल पे आपके रिस्पॉन्ड जल्दी मिल जाएंगे और कमेंट बॉक्स पे हो सकता है कि आपके रिस्पॉन्ड मिलने में काफ़ी समय लग जाए, तो इस वजह से आप हमको मेल कर दीजिए, ज़्यादा बेटर है अगर आपके कोई सवाल बच रहे हैं तो। अभी के लिए फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.